नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज कुमार, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel नौकरी एग्जाम वाला में। ये एक ऐसा चैनल है जहां पर आपको हर विषय से संबंधित एक सटीक सामग्री आपको मिल जाती है आपके कॉम्पिटिटिव EXAMS की तैयारी के लिए। यहां पर आज हम pedagogy series के अंतर्गत भाग 11 आपके लिए लेकर आए हैं, निश्चित रूप से आपको सफलता दिलाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं आने वाली परीक्षाओं में। चलिए शुरू करते हैं। सांख्यिकी में वह रेखाचित्र जिसमें आवृत्तियों को स्तंभों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन 1 आवृत्ति बहुभुज, 2 स्तंभाकृति, 3 संचयी आवृत्ति, 4 रेखाचित्र। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 2, सांख्यिकी में उस रेखाचित्र को जिसमें आवृत्तियों को स्तंभों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है उसे स्तंभाकृति कहा जाता है। सांख्यिकी में वह रेखाचित्र जिसमें आवृत्तियों को स्तंभों के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है उसे स्तंभाकृति कहते हैं। अगला प्रश्न लेते हैं, विकास की किस अवस्था में बुद्धि का अधिकतम विकास हो जाता है? ऑप्शन है शैशवावस्था में, ऑप्शन 2 बाल्यावस्था में, ऑप्शन 3 किशोरावस्था में, ऑप्शन 4 प्रौढ़ावस्था में। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 2, मानव की बुद्धि का विकास अधिकतम बाल्यावस्था में हो जाता है। बुद्धि का अधिकतम विकास बाल्यावस्था में हो जाता है। प्रारंभिक बाल्यावस्था अर्ली चाइल्डहुड में बच्चों में या बालकों में मानसिक विकास की काफ़ी तेज़ी से वृद्धि होती है और परवर्ती किशोरावस्था आते आते यानी 19-20 साल की उम्र के आते आते यह काफ़ी धीमी हो जाती है। कहने का मतलब है जितने भी मानव में बुद्धि का विकास है वो शिशुवस्था में या किशोरावस्था में ही हो चुका होता है। अगला प्रश्न है, शिशु का अधिकांश व्यवहार आधारित होता है किस पर? ऑप्शन 1 नैतिकता पर, ऑप्शन 2 मूल प्रवृत्ति पर, 3 वास्तविकता पर, 4 ध्यान पर। सही उत्तर है मूल प्रवृत्ति पर शिशु का अधिकांश व्यवहार आधारित होता है। शैशवावस्था में बालक का निर्माण काल कहा जाता है, यानी जो शैशवावस्था होता है बालक का बचपन होता है उसको उसका निर्माण काल कहा जाता है। इसे सीखने का अनोखा काल भी कहा जाता है। इस अवस्था में शिशु का व्यवहार मूल प्रवृत्तियों पर आधारित होता है, जैसे रोना, हंसना, स्वप्न, प्रेम की भावना आदि। यह अवस्था बालक के संपूर्ण भावी जीवन को प्रभावित करती है। इसलिए मनोवैज्ञानिकों ने शैशवावस्था को मानव जीवन पर आधारित या मानव जीवन का आधार माना है। मनोवैज्ञानिकों ने शैशवावस्था को मानव जीवन का आधार माना है। अगला प्रश्न लेते हैं, अंतर्दृष्टि यानी सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत में कोहलर ने प्रयोग किए थे। यानी कोहलर ने अपने प्रयोग जो किए थे वो किस पर किए थे? अंतर्दृष्टि या सूझ के द्वारा सीखने के सिद्धांत को प्रतिपादित करने के लिए। ऑप्शन 1 वनमानुषों पर, ऑप्शन 2 कुत्तों पर, ऑप्शन 2 बिल्ली पर, ऑप्शन 4 चूहों पर। सही है वनमानुष पर। कोहलर ने अपने प्रयोग वनमानुषों पर किए थे अंतर्दृष्टि या सूझबूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत को प्रतिपादित करने के लिए। सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत देने का श्रेय जर्मन मनोवैज्ञानिक उल्फगंग कोहलर को दिया जाता है। कोहलर का पूरा नाम है उल्फगंग कोहलर, जो कि जर्मनी के रहने वाले थे और उन्होंने अपनी पुस्तक लिखी थी। उस पुस्तक का नाम है मेंटालिटी ऑफ ऑप्स, वर्ष 1925 में लिखा था। कोहलर ने सूझ के सिद्धांत का प्रयोग वनमानुष या सुल्तान नामक चिंपैंजी पर किए थे। कोहलर के अनुसार कल्पना जितनी अधिक होती है, सूझ की क्षमता भी उतनी ही अधिक होती है। कोहलर ने कहा कि हमें या किसी भी प्राणी में कल्पना जितनी अधिक होगी उसमें उतनी ही अधिक क्षमता होगी सूझबूझ की। कल्पना जितनी अधिक होगी सूझ की क्षमता भी उसमें उतनी ही अधिक होगी। यानी हम किसी भी निर्णय को लेने के लिए अपने आइडियाज़ को लगा सकते हैं कि ये काम इस तरह से किया जा सकता है, मुझे ये करना चाहिए, मुझे वो करना चाहिए। यही सूझ या अंतर्दृष्टि के सिद्धांत में कोहलर ने साबित किया था। अगला प्रश्न है, यह आवश्यक नहीं है कि उच्च बुद्धि लब्धि वाले बच्चे में भी जो हैं बच्चे भी उच्च हों। यानी अध्ययन में, ऑप्शन है अध्ययन में उच्च हों या सृजनशीलता में या विश्लेषण करने में या अच्छे अंक प्राप्त करने में। सही उत्तर है सृजनशीलता में। यह बिल्कुल भी आवश्यक नहीं है कि उच्च बुद्धि लब्धि वाले जिनकी आईक्यू ज़्यादा होती है, ये आवश्यक नहीं कि वो सृजनशीलता में भी अधिक अच्छे हों। किसी भी समस्या का संपूर्ण हल प्राप्त करने की योग्यता बुद्धि को कहा जाता है, जबकि नवीन उत्पाद एवं नवीन खोज की क्षमता का सृजनशीलता कहा जाता है। जब हम किसी चीज़ को खोजते हैं या किसी चीज़ की खोज करते हैं तो उसको सृजनशीलता कहा जाता है। अतः बुद्धि लब्धि के आधार पर सृजनशीलता का मापन किया जा सकता है तथा निश्चित नहीं हो सकता कि उच्च बुद्धि लब्धि वाले बालक सृजनशीलता में भी उच्च होंगे।
अगला प्रश्न है, अधिगम ने प्रभाव का नियम दिया था, यानी अधिगम में सीखने में जो प्रभाव का नियम है वो किसने दिया था? ऑप्शन 1 स्किनर ने, ऑप्शन 2 पावलोव ने, ऑप्शन 3 वाटसन ने, ऑप्शन 4 थॉर्नडाइक ने। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 4, सीखने में या अधिगम करने में प्रभाव का नियम जो था वो थॉर्नडाइक द्वारा दिया गया था। थॉर्नडाइक ने प्रभाव के 3 नियम प्रतिपादित किए थे। थॉर्नडाइक ने अधिगम या सीखने के मुख्यतः 3 नियम दिए थे। उनमें नंबर 1 तत्परता का नियम, नंबर 2 प्रभाव का नियम, नंबर 3 अभ्यास का नियम। प्रभाव के नियम के अनुसार उस कार्य को सीखना चाहते हैं जिसका परिणाम हमारे लिए अधिक हितकर होता है। प्रभाव संतोषजनक होने पर व्यक्ति उस अनुक्रिया को सीख लेता है और संतोष होने पर उस कार्य को नहीं करना चाहता। आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत द्वारा प्रतिपादित किया गया है। किसने सिद्धांत को प्रतिपादित किया जो आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत है? ऑप्शन 1 है Maslow, option 2 Watson, option 3 Kohler, option 4 Pavlov. सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 1, आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत मैस्लो के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। वर्ष 1954 में अब्राहम मैस्लो, मैस्लो का पूरा नाम है अब्राहम मैस्लो, उन्होंने 1954 में आवश्यकता के पदानुक्रम सिद्धांत का प्रतिपादन किया। इस सिद्धांत को अभिप्रेरणा के मांग के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। जो आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत है उसे दूसरे किस नाम से जाना जाता है? अभिप्रेरणा के मांग के सिद्धांत के नाम से। इस सिद्धांत के अनुसार जब मनुष्य अपने जीवन के अस्तित्व के लिए किसी वस्तु की कमी का अनुभव करता है तो उसे प्राप्त करने के लिए वह प्रेरित हो जाता है कि किस तरह से उस वस्तु को प्राप्त किया जाए। मोस्लो ने कहा कि मनुष्य की 5 आवश्यकताओं को चिन्हित किया गया है। मोस्लो ने मनुष्य की 5 प्रमुख आवश्यकताओं को चिन्हित किया जिससे मनुष्य अभिप्रेरित होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसको मुख्य यानी अधिकारी ग्रंथि कहा जाता है? हमारे जो शरीर की किस ग्रंथि को मुख्य या मेन या अधिकारी ग्रंथि कहा जाता है? एडमिनिस्ट्रेटिव ग्लैंड भी उसको बोल सकते हैं। पहला है एड्रिनल ग्रंथि, दूसरा थायराइड ग्रंथि, तीसरा है अंतस्रावी ग्रंथि, चौथा पीयूष ग्रंथि। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 4, पीयूष ग्रंथि को हमारे शरीर की मुख्य या एडमिनिस्ट्रेटिव या अधिकारी ग्रंथि के नाम से जाना जाता है।
पीयूष ग्रंथि को मुख्य अधिकारी ग्रंथि कहा जाता है क्योंकि इस ग्रंथि के द्वारा अन्य ग्रंथियों को नियंत्रित एवं निर्देशित किया जाता है। हमारे शरीर की एकमात्र पीयूष ग्रंथि ऐसी ग्रंथि है जो शरीर की अन्य ग्रंथियों को, अन्य ग्लैंड्स को कंट्रोल करती हैं और उन्हें निर्देशित करती है। पीयूष ग्रंथि एक तरह से एडमिनिस्ट्रेटिव या एडमिनिस्ट्रेशन का काम करती है। अगला प्रश्न, किसने सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय या सिद्धांत दिया था? किसने सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय दिया था? ऑप्शन है फ्रायड, दूसरा है युंग, तीसरा एडलर, चौथा स्लीवन। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 2, युंग ने सबसे पहले सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय सिद्धांत दिया था। सामूहिक अचेतन संप्रत्यय मनोवैज्ञानिक युंग के द्वारा प्रतिपादित किया गया था या दिया गया था। मनोवैज्ञानिक युंग के अनुसार अचेतन मन, मन का एक हिस्सा होता है जो हमारे मस्तिष्क या मन का एक अचेतन पार्ट होता है, वो मन का ही एक हिस्सा होता है जो समाज, लोग एवं मानव जाति द्वारा अपने विचारों एवं अनुभवों को या अनुभवों का साझा करता है। अचेतन वह स्थिति है जो हमारे मन और व्यवहार में तो होती है परंतु सामान्यतः प्रदर्शित नहीं होती। यानी जो हमारे मन के जो भाव होते हैं वो सामने जो प्रकट नहीं होते उन्हें अचेतन भाव कहते हैं। किसी विशेष परिस्थिति में ही वह प्रदर्शित होते हैं। सम्मान, अनुभूति, सामाजिक सुरक्षा, शारीरिक इत्यादि, ये सभी जो होते हैं ये अचेतन, सामूहिक अचेतन होते हैं। अगला प्रश्न है, अंगूर खट्टे हैं का उदाहरण किसने दिया था? अंगूर खट्टे हैं का उदाहरण जो है किस प्रकार का उदाहरण है? ऑप्शन 1 प्रगतिमन, ऑप्शन 2 दमन, ऑप्शन 3 यौतिकरण, ऑप्शन 4 प्रतिक्रिया निर्माण। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 3 यौतिकीकरण का उदाहरण है अंगूर खट्टे हैं। जब लोमड़ी अंगूरों को देखती है तो उसके मुंह में पानी आ जाता है और वो उनको प्राप्त करना चाहती है, लेकिन उसके मन में एक भाव आता है कि अरे यार छोड़ो, जब उसके वो उन्हें नहीं प्राप्त कर पाती तो कि अंगूर खट्टे हैं रहने दो। तो ये जो भाव उसके मन में उत्पन्न हो रहे हैं वो यौतिकीकरण के भाव हैं, अंगूर खट्टे हैं।
अंगूर खट्टे हैं वाक्य यौतिकीकरण का उदाहरण है। यौतिकीकरण मनोवैज्ञानिक रूप से रक्षा प्रणाली होती है जिसमें विवादास्पद व्यवहार को तार्किक रूप से उचित ठहराने की कोशिश की जाती है और परिणाम के अनुसार कारण को व्यक्त किया जाता है। अगला प्रश्न है, अधिगम का क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत किसने दिया था? अधिगम का क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? ऑप्शन 1 थॉर्नडाइक, ऑप्शन 2 पावलोव, ऑप्शन 3 टॉलमैन, option 4 Skinner. तो सही उत्तर है स्किनर ने अधिगम का क्रिया प्रसूत सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। अधिगम क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत मनोवैज्ञानिक BF Skinner द्वारा दिया गया था। इस सिद्धांत के अनुसार एक ही क्रिया के बार बार करने से व्यक्ति में उस क्रिया को करने के प्रति परिपक्वता आ जाती है। BF Skinner ने इस सिद्धांत का प्रयोग चूहे एवं बिल्ली पर किया था। चूहे एवं बिल्ली पर किसने प्रयोग किए थे अपने? BF Skinner ने। चूहे पर किया गया प्रयोग मुख्यतः माना जाता है, यानी सबसे जो सफल प्रयोग था वो चूहे पर किया गया प्रयोग था BF Skinner का, और उसके आधार पर ही उन्होंने अधिगम का क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत प्रतिपादित किया था। अगला प्रश्न है, औसत बुद्धि वाले बालकों की बुद्धि लब्धि IQ के बीच होती है, कितनी होती है? ऑप्शन 1 70 से 89, ऑप्शन 2 50 से 59, ऑप्शन 3 90 से 109, ऑप्शन 4 110 से 129। सही उत्तर है 109 मैक्सिमम और कम से कम 90 होती है, यानी 90 से 109 के बीच औसत बुद्धि वाले बच्चों की बुद्धि लब्धि या IQ intelligence quotient होता है 90 से 109 के बीच। साइमन बिने का प्रयोग करके मनोवैज्ञानिक टर्मन ने 1916 में बुद्धि लब्धि की वितरण तालिका तैयार की। बुद्धि लब्धि बालक 130 से अधिक जो होते हैं वो प्रतिभाशाली होते हैं, यानी ऐसे बच्चे जिनकी बुद्धि लब्धि 130 से अधिक होती है वो प्रतिभाशाली होते हैं। जिनकी बुद्धि लब्धि 81 से 90 के बीच होते हैं वो मंदबुद्धि हैं, मंद बुद्धि होते हैं। और जिनकी बुद्धि लब्धि 121 से 130 के बीच होती है वो प्रखर बुद्धि वाले होते हैं। और जिनकी बुद्धि लब्धि 70 से 80 के बीच होती है वो अल्प बुद्धि वाले बच्चे होते हैं। 111 से 120 की बुद्धि लब्धि वाले जो बच्चे होते हैं वो तीव्र बुद्धि वाली बच्चों में शामिल होते हैं। और 71 से कम जिनकी बुद्धि लब्धि होती है वो जड़ बुद्धि यानी मूर्ख बुद्धि वाले होते हैं। जबकि 91 से 110 जिनकी बुद्धि लब्धि होती है ऐसे बच्चे सामान्य बुद्धि वाले बच्चे होते हैं। यहाँ ध्यान देने वाली बात है, साइमन बिने का प्रयोग करके मनोवैज्ञानिक टर्मन ने 1916 में बुद्धि लब्धि तालिका का निर्माण किया था। अगला प्रश्न है, वंडूरा का कथन कि बच्चे प्रतिक्रियाएं प्रतिमानीकरण द्वारा सीखते हैं, जिसको ये भी कहा जाता है। ऑप्शन 1 है अंतर्दृष्टि द्वारा सीखना, ऑप्शन 2 अभ्यास द्वारा सीखना, ऑप्शन 3 निरीक्षण द्वारा सीखना, निरीक्षणात्मक अधिगम।
सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 3, निरीक्षणात्मक अधिगम के द्वारा सीखना। बंडूरा का कथन था कि बच्चे प्रतिक्रिया प्रतिमानीकरण द्वारा सीखते हैं, जिसको निरीक्षणात्मक अधिगम भी कहा जाता है। अल्बर्ट बंडूरा के द्वारा अधिगम के क्षेत्र में सामाजिक अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। बंडूरा ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? सामाजिक अधिगम सिद्धांत का। इसके अनुसार बच्चे प्रतिक्रियाएं सामान्यीकरण यानी प्रतिक्रियाएं प्रतिमानीकरण द्वारा सीखते हैं, जिसे निरीक्षणात्मक अधिगम भी कहा जाता है, जिसमें बच्चे अपने से बड़ों के व्यवहार का निरीक्षण करते हैं और उसी तरह के व्यवहार को प्रदर्शित करते हैं। अगला प्रश्न है, प्याजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में अमूर्त तर्क एवं परिपक्व नैतिक चिंतन किस अवस्था की विशेषताएं हैं? प्याजे के प्रश्न को समझ लें पहले। प्याजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत में अमूर्त तर्क एवं परिपक्व नैतिक चिंतन किस अवस्था की विशेषताएं होती हैं? ऑप्शन 1 पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, ऑप्शन 2 संवेदनात्मक गामक अवस्था, ऑप्शन 3 औपचारिक संक्रिया अवस्था, ऑप्शन 4 है मूर्त संक्रिया अवस्था। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 3 औपचारिक संक्रिया अवस्था।
इसका व्याख्या की बात करें तो यहाँ पर जीन प्याजे के संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएं होती हैं, यानी जीन प्याजे ने जो संज्ञानात्मक विकास है उसकी चार अवस्थाएं बताई। पहली अवस्था है संवेदनात्मक गामक अवस्था, जो कि जन्म से लेकर 2 वर्ष तक यानी 0 से 2 वर्ष की आयु तक होती है। 2 वर्ष के पूर्व। नंबर 2 पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था जो होती है 2 वर्ष से 7 वर्ष की आयु तक होती है। नंबर 3 मूर्त संक्रियात्मक अवस्था जो होती है 7 से 11 वर्ष की आयु तक की होती है। और नंबर 4 चौथी जो अवस्था है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, ये अवस्था 11 से 14 वर्ष की आयु तक होती है। चतुर्थ अवस्था में बालक चिंतनपूर्ण क्रमबद्धता आ जाती है, यानी जो बच्चा है, जो बालक है, वो चतुर्थ अवस्था में 11 से 14 वर्ष की आयु की अवस्था में चिंतन करने की पूर्ण क्रमबद्धता आ जाती है, वो क्रमिक रूप से चिंतन करने लगता है तथा अमूर्त तर्क एवं परिपक्व नैतिक चिंतन का विकास हो जाता है। अगला प्रश्न है, जन्मजात व्यक्तिक गुणों का योगफल है। जो ऑप्शन है इनमें से कौन सा जन्मजात व्यक्तिक गुणों का योगफल है? ऑप्शन 1 निरंतरता, ऑप्शन 2 समानता, ऑप्शन 3 वंशानुक्रम, ऑप्शन नंबर 4 युयुत्सा। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 3 वंशानुक्रम जो होता है वह जन्मजात व्यक्तिक गुणों का गुणनफल माना जाता है। और आनुवांशिकता का विकास शारीरिक एवं मानसिक गुणों के संचरण से होता है। आनुवांशिकता का विकास जो है शारीरिक और मानसिक गुणों के संचरण से होता है, जो माता पिता से बच्चों में जीन्स के माध्यम से पहुंचते हैं। इसी के द्वारा वंशानुक्रम का निर्धारण भी होता है। इसीलिए कहा जाता है कि वंशानुक्रम जन्मजात व्यक्तिक गुणों का योगफल है। VN Jha ने कहा कि वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का पूर्ण योग होते हैं। एक प्रश्न यहाँ ये भी बन जाता है कि अगर ये आपको वाक्य आ जाए कि वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का पूर्ण योग है, यह किस के द्वारा कहा गया था, तो इसका उत्तर होगा VN Jha के द्वारा ये पंक्ति कही गई थी। अगला प्रश्न है आज का, ये अंतिम प्रश्न है, Pedagogy series भाग 11 के अंतर्गत मनोवैज्ञानिकों के द्वारा निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है? प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार निम्नलिखित में से किस विधि के द्वारा मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है? ऑप्शन नंबर 1 है मार्गांतरीकरण, ऑप्शन 2 सहसंबंध, ऑप्शन 3 विलयन, ऑप्शन 4 नवीनीकरण। सही उत्तर है मार्गांतरीकरण के द्वारा मनोवैज्ञानिकों के अनुसार मार्गांतरीकरण के अनुसार प्रवृत्तियों में, मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है। मार्गांतरीकरण यानी पुनर्निर्देशन, मार्गांतरीकरण को पुनर्निर्देशन भी कह सकते हैं। मार्गांतरीकरण या पुनर्निर्देशन के द्वारा मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है।
सांख्यिकी में वह रेखाचित्र जिसमें आवृत्तियों को स्तंभों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन 1 आवृत्ति बहुभुज, 2 स्तंभाकृति, 3 संचयी आवृत्ति, 4 रेखाचित्र। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 2 सांख्यिकी में उस रेखाचित्र को जिसमें आवृत्तियों को स्तंभों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है उसे स्तंभाकृति कहा जाता है। सांख्यिकी में वह रेखाचित्र जिसमें आवृत्तियों को स्तंभों के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है उसे स्तंभाकृति कहते हैं। अगला प्रश्न लेते हैं, विकास की किस अवस्था में बुद्धि का अधिकतम विकास हो जाता है? ऑप्शन है शैशवावस्था में, ऑप्शन 2 बाल्यावस्था में, ऑप्शन 3 किशोरावस्था में, ऑप्शन 4 प्रौढ़ावस्था में। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 2 मानव की बुद्धि का विकास अधिकतम बाल्यावस्था में हो जाता है। बुद्धि का अधिकतम विकास बाल्यावस्था में हो जाता है। प्रारंभिक बाल्यावस्था अर्ली चाइल्डहुड में बच्चों में या बालकों में मानसिक विकास की काफ़ी तेज़ी से वृद्धि होती है और परवर्ती किशोरावस्था आते आते यानी 19-20 साल की उम्र के आते आते यह काफ़ी धीमी हो जाती है। कहने का मतलब है जितने भी मानव में बुद्धि का विकास है वो शिशुवस्था में या किशोरावस्था में ही हो चुका होता है। अगला प्रश्न है, शिशु का अधिकांश व्यवहार आधारित होता है किस पर? ऑप्शन 1 नैतिकता पर, ऑप्शन 2 मूल प्रवृत्ति पर, 3 वास्तविकता पर, 4 ध्यान पर। सही उत्तर है मूल प्रवृत्ति पर शिशु का अधिकांश व्यवहार आधारित होता है। शैशवावस्था में बालक का निर्माण काल कहा जाता है, यानी जो शैशवावस्था होता है बालक का बचपन होता है उसको उसका निर्माण काल कहा जाता है। इसे सीखने का अनोखा काल भी कहा जाता है। इस अवस्था में शिशु का व्यवहार मूल प्रवृत्तियों पर आधारित होता है, जैसे रोना, हंसना, स्वप्न प्रेम की भावना आदि। यह अवस्था बालक के संपूर्ण भावी जीवन को प्रभावित करती है। इसलिए मनोवैज्ञानिकों ने शैशवावस्था को मानव जीवन पर आधारित या मानव जीवन का आधार माना है। मनोवैज्ञानिकों ने शैशवावस्था को मानव जीवन का आधार माना है। अगला प्रश्न लेते हैं, अंतर्दृष्टि यानी सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत में कोहलर ने प्रयोग किए थे। यानी कोहलर ने अपने प्रयोग जो किए थे वो किस पर किए थे? अंतर्दृष्टि या सूझ के द्वारा सीखने के सिद्धांत को प्रतिपादित करने के लिए। ऑप्शन 1 वनमानुषों पर, ऑप्शन 2 कुत्तों पर, ऑप्शन 2 बिल्ली पर, ऑप्शन 4 चूहों पर। सही है वनमानुष पर। कोहलर ने अपने प्रयोग वनमानुषों पर किए थे अंतर्दृष्टि या सूझबूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत को प्रतिपादित करने के लिए। सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत देने का श्रेय जर्मन मनोवैज्ञानिक उल्फगंग कोहलर को दिया जाता है। कोहलर का पूरा नाम है उल्फगंग कोहलर, जो कि जर्मनी के रहने वाले थे और उन्होंने अपनी पुस्तक लिखी थी। उस पुस्तक का नाम है मेंटालिटी ऑफ ऑप्स, वर्ष 1925 में लिखा था। कोहलर ने सूझ के सिद्धांत का प्रयोग वनमानुष या सुल्तान नामक चिंपैंजी पर किए थे। कोहलर के अनुसार कल्पना जितनी अधिक होती है सूझ की क्षमता भी उतनी ही अधिक होती है। कोहलर ने कहा कि हमें या किसी भी प्राणी में कल्पना जितनी अधिक होगी उसमें उतनी ही अधिक क्षमता होगी सूझबूझ की। कल्पना जितनी अधिक होगी सूझ की क्षमता भी उसमें उतनी ही अधिक होगी। यानी हम किसी भी निर्णय को लेने के लिए अपने आइडियाज़ को लगा सकते हैं कि ये काम इस तरह से किया जा सकता है, मुझे ये करना चाहिए, मुझे वो करना चाहिए। यही सूझ या अंतर्दृष्टि के सिद्धांत में कोहलर ने साबित किया था। अगला प्रश्न है, यह आवश्यक नहीं है कि उच्च बुद्धि लब्धि वाले बच्चे में भी जो हैं बच्चे भी उच्च हों। यानी अध्ययन में, ऑप्शन है अध्ययन में उच्च हों या सृजनशीलता में या विश्लेषण करने में या अच्छे अंक प्राप्त करने में। सही उत्तर है सृजनशीलता में। यह बिल्कुल भी आवश्यक नहीं है कि उच्च बुद्धि लब्धि वाले जिनकी आईक्यू ज़्यादा होती है, ये आवश्यक नहीं कि वो सृजनशीलता में भी अधिक अच्छे हों। किसी भी समस्या का संपूर्ण हल प्राप्त करने की योग्यता बुद्धि को कहा जाता है, जबकि नवीन उत्पाद एवं नवीन खोज की क्षमता का सृजनशीलता कहा जाता है। जब हम किसी चीज़ को खोजते हैं या किसी चीज़ की खोज करते हैं तो उसको सृजनशीलता कहा जाता है। अतः बुद्धि लब्धि के आधार पर सृजनशीलता का मापन किया जा सकता है तथा निश्चित नहीं हो सकता कि उच्च बुद्धि लब्धि वाले बालक सृजनशीलता में भी उच्च होंगे।
अगला प्रश्न है, अधिगम ने प्रभाव का नियम दिया था, यानी अधिगम में सीखने में जो प्रभाव का नियम है वो किसने दिया था? ऑप्शन 1 स्किनर ने, ऑप्शन 2 पावलोव ने, ऑप्शन 3 वाटसन ने, ऑप्शन 4 थॉर्नडाइक ने। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 4, सीखने में या अधिगम करने में प्रभाव का नियम जो था वो थॉर्नडाइक द्वारा दिया गया था। थॉर्नडाइक ने प्रभाव के 3 नियम प्रतिपादित किए थे। थॉर्नडाइक ने अधिगम या सीखने के मुख्यतः 3 नियम दिए थे। उनमें नंबर 1 तत्परता का नियम, नंबर 2 प्रभाव का नियम, नंबर 3 अभ्यास का नियम। प्रभाव के नियम के अनुसार उस कार्य को सीखना चाहते हैं जिसका परिणाम हमारे लिए अधिक हितकर होता है। प्रभाव संतोषजनक होने पर व्यक्ति उस अनुक्रिया को सीख लेता है और संतोष होने पर उस कार्य को नहीं करना चाहता। प्रभाव के नियम को अध्यापक द्वारा कक्षा कक्ष में लागू करने के लिए मुख्य रूप से कार्य करने, ये दो कार्य करने अति आवश्यक हैं। पहला कार्य है शिक्षक को अध्यापन कार्य करते समय बालकों का उत्साह बढ़ाना चाहिए। ऑप्शन नंबर 3, शिक्षक को चाहिए कि पाठ्यक्रम को व्यवस्थित करके छात्रों के सामने प्रस्तुत करें ताकि छात्रों को अधिगम के प्रति अधिक रुचि बढ़ सके। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विधि का उपयोग स्मृति के मापन के लिए नहीं किया जाता है? पहली विधि है तार्किक विधि, दूसरी प्रत्याह्वान विधि, तीसरी है पहचान विधि, चौथी पुनः सीखना विधि। तो सही उत्तर है इनमें तार्किक विधि का प्रयोग स्मृति के मापन के लिए नहीं किया जाता है, जबकि प्रत्यावाहन और पहचान पुनः सीखना विधि स्मृति के मापन के लिए उपयोग की जाने वाली विधियां हैं। स्मृति का वह भंडार है, स्मृति वह भंडार है, उस ज्ञान का भंडार है जहाँ पर पूर्व की विषय वस्तु को याददाश्त के रूप में संचित किया जाता है और आवश्यकता अनुसार उसे तत्कालीन परिस्थितियों में याद किया जा सकता है या प्रयोग किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण TAT का विकास किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन 1 हॉल्ट्जमैन, ऑप्शन 2 साइमंड, ऑप्शन 3 मरे, ऑप्शन नंबर 4 बेलक। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 3, मरे ने प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण TAT का विकास किया था।
अब अंतर्बोध परीक्षण एक्चुअल में है क्या? अंतर्बोध परीक्षण TAT व्यक्तित्व मापन का एक परीक्षण है, यानी किसी भी व्यक्ति या आदमी, पुरुष हो या स्त्री, उसके व्यक्तित्व को इस टेस्ट के द्वारा माप सकते हैं, प्रासंगिक अंतर्बोध टेस्ट के या परीक्षण के द्वारा। इस परीक्षण का विकास 1935 में हार्वर्ड विश्वविद्यालय के एक शिक्षक एस मुरे के द्वारा किया गया था। टैट परीक्षण यानी प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण में 31 कार्डों का उपयोग किया जाता है। ये ध्यान रखने वाली बात है कि कई बार प्रश्न आ जाता है, टैट प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण में कितने कार्डों का इस्तेमाल किया जाता है, तो 31 कार्डों का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें एक कार्ड सादा रहता है। ये भी प्रश्न बन जाता है कि प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण में कुल 31 कार्डों में से कितने ऐसे कार्ड हैं जो सादा रहते हैं, और तो आंसर है एक कार्ड सादा रहता है। परीक्षण के समय एक व्यक्ति पर अधिकतम कितने कार्डों का इस्तेमाल किया जा सकता है, तो 20 कार्डों का इस्तेमाल किया जा सकता है। प्रत्येक कार्ड पर अलग अलग विषयों पर अलग अलग चित्र बने होते हैं। प्रत्येक कार्ड पर बने चित्रों के आधार पर 5 मिनट में जिस व्यक्ति के व्यक्तित्व का हमें परीक्षण कर रहे हैं उस व्यक्ति द्वारा 5 मिनट में एक कहानी बनानी पड़ती है दिए गए 20 कार्डों के प्रयोग करके। अगला प्रश्न है, मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान क्या है? ऑप्शन 1 शिक्षक केंद्रित शिक्षा, ऑप्शन 2 विषय केंद्रित शिक्षा, ऑप्शन 3 क्रिया केंद्रित शिक्षा, ऑप्शन 4 बाल केंद्रित शिक्षा। सही उत्तर है ऑप्शन 4। मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान शिक्षा को बाल केंद्रित बनाना है। मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान बाल केंद्रित शिक्षा है। मनोविज्ञान द्वारा ही शिक्षा के क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन आए हैं, जिसके परिणाम स्वरूप बालक के व्यवहार में नियंत्रित करके सकारात्मक दिशा प्रदान की जाती है। यानी हम पहले मनोविज्ञान के द्वारा बालक के व्यवहार को समझेंगे और उसके बाद उसके जिस विषय में रुचि है उसके अनुसार उसको डाइवर्ट करने की कोशिश करेंगे। शिक्षा पाठ्यक्रम, शिक्षण पाठ्यक्रम और शिक्षण कौशल छात्रों के अनुसार तैयार की जाती हैं ताकि छात्र सहजतापूर्वक सीख सकें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वृद्धि और विकास के सिद्धांतों से संबंधित नहीं है? ऑप्शन 1 वर्गीकरण का सिद्धांत, ऑप्शन 2 निरंतरता का सिद्धांत, ऑप्शन 3 समन्वय का सिद्धांत, ऑप्शन 4 व्यक्तिकता का सिद्धांत। उत्तर है ऑप्शन नंबर 1, वर्गीकरण का जो सिद्धांत है वृद्धि और विकास के सिद्धांतों से संबंधित नहीं होता। इसकी व्याख्या देख लेते हैं यहाँ पर। वृद्धि और विकास का सिद्धांत सतत चलने वाली वृद्धि और विकास ऐसी प्रक्रियाएं हैं जो जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया हैं, जो बालक को असहाय शिशु से आत्मनिर्भर प्रौढ़ बनाती हैं। विकास के सिद्धांत निम्न हैं। विकास के 5 सिद्धांत हैं जो इस प्रकार हैं और इन सिद्धांतों के द्वारा ही पूरी विकास की प्रक्रिया नियंत्रित होती है। पहला विकास है निरंतरता का विकास, दूसरा विकास है समन्वय का सिद्धांत। समन्वय के सिद्धांत को हम एकीकरण का सिद्धांत भी कहते हैं। तीसरा है व्यक्तिगतता का सिद्धांत, चौथा है वंशानुक्रम का एवं वातावरण के अंतःक्रिया का सिद्धांत, पांचवा जो सिद्धांत है वो विकास क्रम का सिद्धांत है। यहाँ पर जो वर्गीकरण का सिद्धांत है वह विकास का सिद्धांत नहीं होता है। यही प्रश्न का उत्तर है। आशा करते हैं ये आपको पसंद आए होंगे, जो निश्चित रूप से आगामी परीक्षाओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे आपकी सफलता में। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मित्रों में ज़रूर शेयर करें। चैनल को Subscribe ज़रूर कर लें अगर पहली बार हमारी वीडियोज़ को देख रहे हैं, और घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें। अभी कर लें ये सारा काम, जिससे आपको हमारी लेटेस्ट ज्ञानवर्धक वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। मिलते हैं अगली लेटेस्ट ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।